नारायण नारायण, आज का विषय है पुण्यतिथि कैसे मनाएँ? पुण्यतिथि कैसे मनाओगे? इस दिन जो नियम किया जाए, वह निरंतर बना रहे। अतः आज पहले निश्चय करो कि आज से नाम के सिवाय बोलूँगा नहीं। नाम में रहने का प्रयत्न करो, तब यहाँ आने का श्रेय मिलेगा। यहाँ जो भी आता है, उसके पास मैं रहूँ, ऐसा मुझे लगता है। लेकिन तुम ही दरवाज़ा बंद करके रखोगे तो मैं क्या कर सकता हूँ? मेहमान घर आएगा और यदि हमने दरवाज़ा नहीं खोला तो वह क्या करेगा? वैसे ही विषयों में रहकर दरवाजे बंद मत रखा करो। नाम स्मरण कंठ में निरंतर रखो, तब विषयों का आक्रमण नहीं होगा। अब कलिकाल जोर पकड़ता जा रहा है। उसके हमले से बचना हो तो नाम स्मरण में विश्वास रखो। कोई कुछ भी कहे, नाम मत छोड़ो। जैसे पानी का प्रवाह अति गतिमान हो तो किसी मजबूत और दृढ़ पेड़ को रस्से से बाँध कर रखने से वस्तु बह नहीं जाती। वैसे ही यदि तुम नाम का पल्ला कस के पकड़ रखोगे तो कलिकाल तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। जैसे समर्थ रामदास दासबोध में नाम स्मरण के समास अध्याय में कहते हैं कि नाम ही रूप है तो वैसा समझकर नाम लेते चलो तो रूप दिखाई देता है। भगवान को हमारे अंतःकरण में प्रकट होना होता है, इसलिए नाम स्मरण के सहारे वह धीरे धीरे प्रकट होंगे और यही बात सचमुच हित की और स्थायी होती है। सिर पर हाथ रखकर चमत्कार होना, किसी प्रकार का तेज दिखाई देना, कोई मूर्ति सपने में दिखाई देना, ये सब बातें तात्कालिक होती हैं। कोई कमज़ोर दुबला पतला आदमी मोटा होने के लिए सोचेगा कि सूजन से मेरा शरीर फूल जाए तो पागलपन होगा। इसके विपरीत यदि वह व्यवस्थित दवाई लेता है तो शायद मोटा नहीं होगा, लेकिन बलवान ज़रूर होगा। वैसे ही परमार्थ के अनुभव के बारे में है और ऐसा अनुभव बढ़ता रहे, इसीलिए पुण्यतिथि बरसी मनाई जाए। निरंतर नाम स्मरण करने से आज नहीं तो कल भगवान से प्रेम अवश्य होगा। गृहस्थी की गड़बड़ी में भगवान का स्मरण होता रहे, इसलिए उत्सव, त्योहार, पुण्यतिथियाँ आदि होती हैं। सचमुच गृहस्थ के लिए कितने ही पाश होते हैं। पैसा, इज्जत, बाल बच्चे, मित्र, सगे संबंधी आदि सब पाश ही होते हैं। ऐसे अनेक पाशों में नाम स्मरण करना कितना कठिन है। इसलिए निरंतर नाम स्मरण कर पाएगा ऐसा व्यक्ति बहुत तगड़ा चाहिए। नाम के पीछे भगवान का अस्तित्व होता है और नाम में सत्संग भी है। इसीलिए बदले में कुछ मिलेगा ऐसी इच्छा न रखते हुए आज से हृदय की भावना से नाम स्मरण करने का निश्चय करें। नारायण।